एपिसोड सेवन में हमने देखा कि Danny और लीडर यांग के लोगों ने मिलके हैंड ऑर्गेनाइजेशन के मैन्युफैक्चरिंग सेंटर पे अटैक किया, जहां Danny को पता चला कि मैडम गाओ Anzhou नाम के शहर में गई है, जहां प्लेन क्रैश से पहले Danny की फैमिली जाने वाली थी। दूसरी तरफ जॉय, वॉर्ड और Danny को कंपनी से निकाल देते हैं क्योंकि वो लोग कंपनी का नुकसान कर रहे थे। एपिसोड के लास्ट में वॉर्ड ने अपने ही पिता हारलॉर्ड की जान ले ली क्योंकि उन्होंने वॉर्ड के अकाउंट से सारे पैसे निकाल लिए थे। तो अभी यहाँ से हम एपिसोड एट की कहानी को देखेंगे, जिसका नाम है the blessings of many fractures. Episode की शुरुआत होती है क्लेयर से, जिसके घर पे हैंड ऑर्गेनाइजेशन के लोग उसे मारने आए थे, पर वह कोलन आके क्लेयर को बचा लेती है और वहाँ से लेके जाती है। दूसरी तरफ Danny हारलॉर्ड के सीक्रेट रूम में जाता है, जहाँ उसे हारलॉर्ड नहीं दिखता पर उसके खून के निशान दिखते हैं। Danny को लगता है कि हैंड ऑर्गेनाइजेशन के लोगों ने हारलॉर्ड को मार दिया। तभी वह वॉर्ड भी आता है और Danny वॉर्ड को उसके पिता मर गए हैं ये खबर देता है। वॉर्ड दुखी होने की एक्टिंग करता है, पर असलियत में उसी ने हारलॉर्ड की जान ली थी। वॉर्ड Danny को चिल्लाता है क्योंकि उसने हैंड ऑर्गेनाइजेशन से लड़ाई की और हारलॉर्ड ने उसकी कीमत चुकाई। वॉर्ड उसे कैंसर बुलाता है और इस कंपनी से जाने के लिए कहता है। Danny के जाने के बाद वॉर्ड हारलॉर्ड के खून को साफ करने लगता है। Danny फिर इसके बाद कोलन और क्लेयर से मिलता है और कहता है कि वो चाइना जाने वाला है, जहां मैडम गाओ है। Danny को लग रहा था कि मैडम गाओ का कुछ उसके पिता के साथ कनेक्शन है और उसी को ढूंढने के लिए Danny वहां जाने वाला था। क्लेयर को लगता है कि ये एक ट्रैप है जहां Danny फंसने जा रहा है, पर Danny उसे समझाता है कि मैडम गाओ को पकड़ने का यही एक रास्ता है, इसलिए वो यह मौका नहीं छोड़ने वाला। Danny के साथ क्लेयर और कोलन भी चाइना जाने के लिए तैयार होते हैं। इसके बाद तीनों Danny के प्राइवेट जेट से चाइना जाने निकलते हैं, जहां क्लेयर Danny को समझा रही थी कि कुछ भी हो जाए Danny किसी की जान नहीं लेगा। प्लेन पहाड़ों से जा रहा था, जिसके वजह से बहुत शेक हो रहा था और उसी वजह से Danny को डर लगने लगता है। Danny को अपना एक्सीडेंट याद आता है जब उसके पेरेंट्स प्लेन क्रैश में मर गए थे, पर क्लेयर उसको डिस्ट्रैक्ट करने उसे बातें करने लगती है। तीनों इसके बाद Anzhou शहर में पहुंच जाते हैं, जहां उन्हें हैंड ऑर्गेनाइजेशन की फैक्ट्री दिखती है, पर मैडम गाओ कहीं नज़र नहीं आ रही थी। फैक्ट्री के बाहर एक भिखारी बैठा था, जिसे कोलन कुछ पैसे देती है और फैक्ट्री में कैसे घुसना है ये इन्फॉर्मेशन निकाल लेती है। उस इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके दोनों फैक्ट्री के अंदर पहुंच जाते हैं और उनका प्लान था कि इस जगह को जला देना, पर तभी क्लेयर जो बाहर थी उसे मैडम गाओ अंदर आते हुए दिखती है, इसलिए वो एक सिग्नल देती है जिससे अंदर Danny और कोलन अलर्ट हो जाते हैं। Danny मैडम गाओ का पीछा करने लगता है और कोलन की भी एक लेडी गार्ड से फाइट होती है। Danny देखता है कि मैडम गाओ एक रूम के अंदर जा रही है जिसे एक शराबी आदमी गार्ड कर रहा है।
Danny उसे पैसे देने की कोशिश करता है जिससे वो शराबी आदमी उसके लिए दरवाज़ा खोल दे, पर वो आदमी हैंड ऑर्गेनाइजेशन का एक बड़ा फाइटर था और यहाँ Danny और उसकी एक फाइट होती है जिसमें Danny उससे बहुत मार खाता है। वो फाइटर फाइट के बीच में Danny के स्किल्स को चिढ़ाने लगता है और कहता है कि ऐसी फाइट तो बच्चे करते हैं, पर Danny को यहाँ देर नहीं लगती अपने असली स्किल्स को दिखाने के लिए और तभी Danny उस गार्ड को हरा देता है। Danny को बहुत गुस्सा आया था जिससे वो गार्ड की जान लेने वाला था, पर तभी वह क्लेयर आके Danny को ऐसा करने से रोकती है। तभी वह मैडम गाओ भी अपने गार्ड के साथ आती है और Danny और कोलन के साथ वहाँ उनकी फाइट होती है। वहाँ Danny को पता चलता है कि मैडम गाओ के गार्ड्स के हथियार पर पॉइजन लगा हुआ है। Danny को याद आता है कि उनका पायलट भी ऐसे ही पॉइजन से इन्फेक्ट होके मर गया था, जिससे उनका प्लेन क्रैश हुआ था। Danny को पता चल गया था कि पायलट को मैडम गाओ ने ही पॉइजन दिया था, मतलब मैडम गाओ ने ही Danny के पेरेंट्स को मारा है। Danny गुस्से से अपने Iron fist के एनर्जी को अपने हाथ में लाके मैडम गाओ को पंच मारने वाला था, पर वो नहीं मारता और मैडम गाओ को पकड़ कर लेके जाता है। इसके बाद हमें जॉय और वार्ड दिखते हैं और अपने कंपनी के शेयर होल्डर्स के साथ बैठे हुए थे। दोनों को कंपनी से निकाल दिया था, इसलिए वो शेयर होल्डर कहता है कि उन दोनों को हंड्रेड मिलियन डॉलर्स मिलेंगे ताकि वो उस कंपनी से पूरी तरह से निकल जाए। वार्ड इस डील के लिए तैयार था, पर जॉय इसे रिजेक्ट करती है। वार्ड जॉय को समझाता है कि उनके डैड की वजह से उन्हें अपने पैशन को फॉलो करने नहीं मिला और इसीलिए अभी वो ये डील एक्सेप्ट करके अपने पसंदीदा काम को कर सकते हैं। और जॉय ने ये पोजीशन के लिए बहुत मेहनत की थी, जिसके वजह से वो कंपनी को इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाली थी। जॉय के जाने के बाद वार्ड अकेले ही डील पर साइन करने जाता है और कहता है कि मुझे मेरे हिस्से के पैसे दे दो, मैं कंपनी छोड़ने के लिए तैयार हूँ। पर उसे पता चलता है कि जॉय ने पहले ही डील को ब्रेक कर दिया है, जिसका मतलब अब दोनों को भी पैसे नहीं मिलेंगे। वार्ड गुस्से से जॉय से मिलने जाता है और उसे चिल्लाता है कि उसने डील ब्रेक क्यों की। जॉय यहाँ कुछ फोटोज दिखाती है जिसमें उसके कंपनी के शेयर होल्डर्स कुछ ना कुछ तो क्राइम कर रहे थे और इन्हीं फोटोज से वो उन्हें ब्लैकमेल करके अपने कंपनी की पोजीशन फिर से ले लेगी। ये फोटोज Jessica Jones ने क्लिक किए थे, जो कि एक प्राइवेट डिटेक्टर है। वार्ड यहाँ थोड़ी देर के लिए इमोशनल हो जाता है और जॉय को हारलॉट जिंदा है ये बताने लेके जाता है। वार्ड जॉय को उसी सीक्रेट रूम में लेके जाता है जहाँ हारलॉट रहता था, पर वहाँ जाते जाते वार्ड को हर जगह खून दिखता है, जिसे देख के वो डर जाता है और वहाँ से भाग जाता है। जॉय उससे पूछती है कि तुमने मुझे यहाँ क्यों लाया था। वार्ड यहाँ बहाना बनाता है और कहता है कि उसे पैसों की ज़रूरत थी और पैसे मांगने ही वो जॉय को यहाँ लाया था, पर असलियत में वार्ड हारलॉट इतने सालों से ज़िंदा है ये बताने जॉय को यहाँ लाया था, पर उसे हर जगह खून दिखने लगा था, जिसके वजह से उसने अपना डिसीजन चेंज कर दिया। और यहीं पर यह एपिसोड ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए this is movies mind signing off.